स्वागते पीटी सी नियूज से विस सार दरशकां दा मैं हर्परीट सिंग तुस देख रहे हो गिलको प्रेज़ेंट से विचार तकरार एक और एहम मुद्दे ते विचार चर्चा लेके तो और समड़े को फिर तो हजरा गोल्डी ब्राड ओशक्स जिस दराम सुर्ख्यां विच रहा ओ शक्स जिसनों लगपा घर पंजाब आसी चंदा सी की फड़या जावे ओ गोल्डी ब्राड जिड़ा के सिद्धु मुसे वाले दे कतल दा मास्टर माइंड किया जन्द है जहां उसनों डिटेन कर ले गया यूएस द विच चे उसनों कैलिफोनिया पुलिसों समने सख़दा सालिया क्योंकि दो दिन पहला ही एग दिन पहला ही सिद्धु मुसे वाले दे पता नीया ऐलान किता Si गा कि जे कोई गोल्डी ब्राड नों गरफतार करना था दो करोड़ दा इंआम देवांगा सरकार एलान करे जैस सरकार दो करोड़ नहीं देसक्क्ना सि जड़ा उस लाखाद पिछे हुना चाहिदा उपार्त जुरूर लेंता जावे गोल्डी ब्राड डिटेन कर ला क्या है हुन मुद्धे कई सारे सामड़े आरने कई लोग करने की ओ उस मुद्धे देविच डिटेन नहीं होया जैस मुद्धे देविच लुडीन दा सिगा कता लें मुद्धे देविच डिटेन नहीं होया कुछ लोग एवी केंदेने की गल्द तरीके नल कैनेडा तो अमरीका आंड़े मसले देविच उसनों डिटेन किता गया काजजान को एहरा फिरी सी इसकरके उसनों डिटेन किता गया पर पार्दे हवाले करना कोई सौखा क्योंकि बाकी सारे जन्नेवी गैंकस्टर सीगे काटकट सीदू मुसे वाले कतल देनाल जुड़ होए केयाते मौथ हो गई कही इंकांटर हो गया कैई ग्रफ्तार हो गें और उन इन चीजांते कोई विराम लग सकेगा एक वड़ा वार और किनी को वड़ी काम्याभी इसनों मना जावे पार्त दियां अजंसियां दिया पंजाब पुलस दिया इस ते भी चर्चा करांगे कि अर्चना ने जड़ियां ओवी आ सक दिया ने लगातार इस मसले ते काफी नजर बना करकी हुई है अड़ोकेट अनिल पाल सिंग शेरगल साब सीनियर वकील पंजाब रेना हाई कोड थे परमोच चाबडा साब सीनियर पतरकार ने और संडल रबंदर सचदेव दिली तो ज अगे बदन तो पहला ग्राफिक दे जरीयत अनुद खादने है कि जड़े माहर ने विदेशी मामले दे माहर ने ओकी मंदे ने कि किना को अखा होएगा गोल्डी नू पार्तलियाना की के अंदे ने पार्तमरी की मामले दे जानकार पार्तलिया उन्हों ती परक्रिया ने होनगे उननों कि हाँ ए शक्स है जड़ा इस कतलकान तो विच दोशी आजा इन्वालव है गोल्डी नू लियाउन तो विच लग सकते ने कई महीने जा कुछ साल साल भी लग सकते ने एवी दावा किता जा रहे है गोल्डी ते अमरीकी दालत मुच मुकर जानद भी कि मेरनों राजसी पना देती जावे जे कैनडा तो फर्जी पासपोर्टे अमरीका आया ता पहला उत्थे केस चलेगा उत्थो निटारा होएगा उस तो बाद उसनों पार्त लिया जा सकता है एकुछ गुछ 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 तरीके ने जिस करके पूरा मसला है अब याद कर है कुछ गुछ गुछ तार कड़िया ने जिसनों क्या जा रहा कि जल्दी गोल्डी पराड़ा चला पारत नहीं आ सकता संदक हास मां जुड़े हो रहे हैं शुरवात विकरम जीत सिंग हो रहा तो करते हैं विकरम किनी को बड़ी राहत वाली खबर तो नहीं लग दी है या किनी को तो नहीं लगदा है कि ये पार्ती जंसियां दी काम्याबी हैगी है क्योंकि हुन तक जड़ियां गल्ला सामने आई या ने कुछ गल्ला एवी सामने आई या ने कि जड़े जिस मसले ते उन्नों डिटेन किता क्या है ओं मसले ही कुछ हो रहा है इससे दू मुसे ला मसला हुए पर पॉइंट ए है कि एक जड़ा बंदा इस अलेज्ट के बड़े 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 क्राइम्स करवा रहा है सिगा ओ अगर पुलीस कस्टडी ने अमेरिका है तो एक पॉजिटिव औरी चंगी ही खबर है साड़ेली पंजाबली बहुत वदिया खबर है कि अगर असली ओ गोल्डी बरा रहा है कि ओ फड़े आ गया है क्योंकि ए सिगनल जाना चाहिदा है कोई भी जड़े क्रिमिनल्स ने कि ए ना होए कि ए बार बैठके एथे क्राइम्स करवाई जान अपने जड़े ना दे अकंप्रिस ने ए बार अजाइलम लेलें जा इम्यूनिटी स करन बार बैठके जी सो ए जो गोल्डी बराड नो होते कालिफोनिया पुलीस ने फड़ ले आ है और अपने कस्टडी बिच लेलिया है ओते कोई ना कोई हुन प्रेवेंशन जा कर्ब्स आन गई कि वह अपनी जड़ी ओ क्राइम्स रेजिटली कर रहा सी पहले ओते कुछ र आ सकता है और यू कैन बी ब्रॉट तो जस्टेस बिल्कुरी ओवराल इस पॉजिटली तिंग और आ थिंग पंजाब पुलीस और गर्मेंट ऑफ इंडिया दी एजन्सी विच वी कोई चंगी कोईनेशन ही रही है कि उन्हाने उन्हाने उन्हानों ट्रेस करवाके उन्हानो गोल्डी ब्राड नो फड लिया बट सेकेंड पॉइंट जो होन अराइज होएगा के साधी गर्मेंट दी एजन्सी और ने किस कॉलिटी ओफ एविडेंस देंगी अमेरिका नो के ओधी एक्स्ट्राइडिशन जस्टिपाई होए के हाँ ओ इन्वार्ड एंड क्राइम जी जी ओनू इंटरपॉल ने रिफ्यूज करता से इंडिया दी रिक्वेस्ट रेट कॉर्ण नोटिस ली जी के ओनने क्या सी तुसी एविडेंस ठीक नहीं दे सके सान। करेगा के असी किस क्वालिटी ओफ एविडेंस देने है यूस अथॉर्टी नू तू जस्टिफाई के असी अन्नू अपने देश रिलाके टू में एंड ट्राइल पॉर दे क्राइम बिल्कुल ए जन्सिया देगे के बिल्कुल वड़ी चनौती रेगी मैं एक मिन वापस आ ले में दी पाशा देविचिक स्टीक जवाब मैं जरूर चाना की इनना सौखा होएगा गोल्डी ब्राड नू पार्त लेके आना जिनना सौखे दावे किते जारने मुखमंतरी पंजाब पगवान सिंग मान हो रने के कि बहुत जल्दी इसी गोल्डी ब्राड नू लें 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 लेंदे तो हम लगता है कि गोल्डी ब्राड दा वापस आना सौखा रहेगा जा जल्दी होजेगा इतना सौखा नहीं रहेगा तर देफिनेटली इनो क्योंकि जैसे भी हमसे पहले पैनलिस्स बता रहे थे फूरा प्रोसीजर है गा जी एंड दूसरी बात है उसमें सारी चीजें टैली होनी होती है जो गोल्डी ब्राड इंसान वहाँ पकड़ा गया ये वही असल गोल्डी किया गया इनो वो दूसरे दो मामले है उदा उन दो मामलों को लेकर के चल रहा था शायद उन में डिटेन किया है जी जी तो उस केस को लेकर के क्या एविडेंस है हमारे पास वो प्रेजिट होगी वहां की जुडिशियरी में जाएगा और बीच में ये अपने दाव कुछ नोई का मैं इंडिया वापिस जावांगा ये नखली केस में पर लगाया जारा है क्योंकि मेरे पॉलिटिकल व्यूज आगी निया और इसकी डिफेंस सारे यूनो पेच डालेगी बट हां जी हां बात ये है कि ये केस बहुत हाइलाइट में आरक है बहुत हाई विज ही कह रहे हैं कि हम पूरी कोशिश करेंगे बट हर चीज विलाइट वी टेकन थुरू द्रू दिल्ली अप्सलों जाब गोर्मेंट डिरेटली उते अमेरिकन सरकार या कैलिफोर्निया सरकार या जुडिशनी को कुछ नी कमुनिकेट कर सकती जो भी कमुनिकेट होगा हमारी मिनिस्ट्री करेगी तो यह जो पूरा सिस्टम चलेगा इसमें टाइम लगेगा डिफिनेटली एस एक साल भी लग सकता है दो भी लग सकता है या हां वो भी सकता है जल्दी हो जाए छे महीने बट एक लास्ट में कर गोगा क्वेक जी इंपॉर्टन्ट यह भी होगा कि इं इन तीनों केस को कंबाइन करके वहां बोलेंगे कि इसने यह तीनों करें इसलिए वापिस ले जाना है तो हमें उन तीनों केसिस की पूरी की पूरी एविदेंस देनी पड़ेगी जिस पे वो अपनी दाओं पेच लगाएंगे उसमें टाइम जादा लगेगा तो बिर्कुट ठीक क्योंकि क्योंकि तुसी सारे केसिस लेके जानते हैं तो था नों सबूत देने पेंड़ने पुकता और उस सबूत अजे होने चाहिए ने जिस दिनाल जुडीशनी नों लगे कि वाकई इसने क्राइम कीता है इस करके इसनों वापस पेज जा जाना चाहिए एड़ोकेट अनल पाल सिंग्ग शेरगिल साब भी मजूद हैं शेरगिल साब एक राहत वाली खबरता है कि गोल्डी ब्राड चड़ा अजकल सुर्ख्यां देविच्छीगा असल गोल्डी ब्राड और नकली गोल्डी ब्राड देनाम तो वे बड़े सारे फोन बड़ियां पंजाब जी इस विले प्लेग है तेंचार प्राड़म्स नाल जी पहले हिगा लो ड्रग माफिया तो प्लेग है दूजा सैंड माफिया तो पंजाब है इस बीन ओवर्टेकन भाल लॉड़ अफियास और ओस सारा element is an international criminal element and they misuse the name of Khalistan and all that plus मैं सारी कॉंट्रवर्सी चिक मैं कि प्लेग शी लाव, जिर जरूर दो जिया ओस याल जी वी द टुवा peculiar है का मैं सार मैं क्लेंचिए रखे बिडराओं इंट्र पोदे कर सकि है इंट्रवर्रो दोरेत्थरह के मैं सिह we need him for trial and we need him to be extradited immediately to face the judicial process in India. ए इन इटसेल बड़ा complicated है क्योंकि मैं तोड़ी टेंचल ले जाना चावांगा. पंजाब दे विच किन्य ने रही marriages उन्दी हैं, किन्ने fraud उन्देने, किन्ने मुंडे असी फड़ के लाएं हैं वापस ही, कोई नहीं आया. मेरी knowledge ने को बठेरे cases ने, UK देवी ने, US देवी ने, Canada देवी ने, पर शेरगिल साब मैं को extradite होके अंतर बहुत है, एक व्यादे तो खातरी दा मामला थे, एक कतल दा मामला, एक सीरिसनेस नो ते आंदर विच रखा जाना के ने? अशेर भरक है जी, य य अजी तही तो उट भरक है, जी, बढ़ा जी, और भरक है तो प्रशे है, जी मैनु ती साल होगे अलमस्ट प्रक्टिस कारदे, जी तो एक सैटागिशांएं अंतना ज्विए अंट्रिस्म, तो आछ य जी आँवाग्यां। इवी साह आँजिशा, एक सवाल हूर मेरा सवाल है कि संडल रबेंदर सच्छदेव वी मौझूद नहीं है कि जेकर तुसी पाटी केस दा हवाला दे के उसनों वापसी दिमांग कर दे हूं ता उस केस दी ही ट्राइल चलेगी थे ए नहीं है कि तुसे नुबला के चार मामले हो रूद ते पाके तुसी ट्राइल कर सा दे हूं फिर इदा मतलब की एह हूंड चूस करना पेगा सरकार नो या अजनसीस नो कि है कि ने ओ ट्राइल सारे मामलें दा चल सकता है जी कोई बार नी है लौदे विच एक वरी हो साधी कंट्रीच वड़ गया साधी कस्ट्रीच आ गया you can try him for all the offenses he is committed in India उन्हों प्रूव करना पाएगा कि ओफेंस होने क्मिट की ते कि किसे somebody misused his name also in many cases मतलब वी डोंट नो एह स कि नैंक के विटता देराइस टूबी सब्स्टैंचेल एविडेंस जन्ना मैं कर्म जानना थीक इंचल एविडेंस चहिदा सानू थीक फोर लोगा जड़े कहने की तेखो जीच कुछ नहीं हुड़ा इस मामलें कुछ नहीं हुडा पुलस ने कुछ नहीं करना अजन्सिया कुछ नहीं करना ओ बंदा नहीं फड़ाया जाना लोग कांदा जड़ा विश्वास जड़ा हटेया सिगा ओ विश्वास दबारा काम हो पाएगा थोन लगता को राहत मिल पाएगी जी बिल्कुल हर्पी जी एंदे विच थोड़ी जी आज ही कही लोगा नाल गाल हुई है और वो कह रहे हैं चलो किसे भी तरह सही बेशा का अमेरिका देवेश कैलिफोर्निया देवेश ए बंदा रिटेन हुए है अच्छी गाल नहीं साधे वास्ते इंडियन वास्ते और उन सब्सक्राइब क्योंकि उन्हां नो आदे आपनो एनना टुट्टे होया मैसूस कर रहे सी उन्हें माता पीता दो नहीं और यह सी तक तुरे फिर देयां पर है कि यसी जिन्दा लाशिया और उन्दे सिद्धू दे जड़े फैंस हैं लखां दी किंती ने वेच्छ उन्ना सब्सक्राइब थोड़ी एक चीज होर भी है जड़ा गैंस्टर आपने इंडिया देविच्छ पंजाब देविच्छ खास करके एक्टिव है उन्हा देविच्छ वी थोड़ी एक डार्दी जड़ी लेर है ओ चलिया भी जिद्धे मर्जी पाद लिए बचया नहीं जा सकत है लेकिन एक चीज होर भी है थोड़ी जी इंडिया दे ते अमेरिका देजिने रिलेशन है वह अग्ये डालों काफी बेतर है दोनों गवर्मेंट जीडियां अगर इंट्रेस्ट लेके थोड़ा जा एस टोपिक नों सीरियस्टी डेंदे होई अगर पारसरकार इंटर बोल लेकिन को पड़े रहने आप केस कोई भी इना ते जड़े इडिया ना रेलेटिड केसा ओना इंटरोगेशन दा सामना करना पाएगा और सारी चाल सकती है लोरेंस विश्णोई आले पासे कई जिन्हें दी पुलिस ने उन्दे उपर रिमांड लाया उपर रिमांड देके पर इंडिया प्रोसीकूशन दे इसाब देना ला दे इसाबना उनना दे उपर जिन्ने भी केस है वो सारे उपन होनगे और सारे केसी देवेचे में केस जड़ा है ए मैं कुछ क्लिए नहीं कह सकता है भी टेरोरिजम दे केस देविच या सिंदू दे मर्डर दे केस जड़ी गल रुबेंदर सच्देव ने कही है उस गल दे विच भी दम लगता कि जेकर तुसी एक टेर्रिस दे रूप दे विच टेर्रिजम दा मेन मसला ले आके तुसी खड़ा कर सादियों तास पुर्दगी जल्दी हो सकती है क्योंकि ये मामला एक डेरा प्रेमी दे कतल हुआ है थे जिडिए शीड़ा करांगे शिर गुर्दगरांट सब्सक्राइब नाइख़ा है कि वेच टर्रिजन देख सकते हैं जह जड़ा है कि ये पुटिकुलर केस जड़ा ओँ बनाके जधा फैदा हैँगा या ऑवराल जे कर तौड़े बहुत सारे मसले ने गोल्डी मामले ही आके रखने चाहिए ने विद सुबूत अगर ते ओने गोल्डी वराड तो कॉल्डी वराड अगर उने यूएस एंटर की ता ऑन फेक पेपर्स देन तो ओधी डेपोर्टेशन होएगी तो इलीगल एंट्री ओधी अगर उने लीगल पेपर्स दे थू कैनड़ा दे तो यूएस आया है then his case will be moved for extra edition और extra edition दा case will be moved by the US department जिड़ा secretary of state दा department है उनना दी foreign ministry है ओक कैलिफोनिया दे विच एक judge appoint करवांगे जिस जज़ दे सामने सारा सबूत पेश होएगा कि एक गोल्डी बराड ओई है जिड़ा इंडिया विच इस केस देनाल लिंक्ट है ओर जज़ सारी एविडिन्स रिव्यू करेगा और गोल्डी बराड नो अपील दा भी चांस मिलेगा और वकील भी खड़ा करके अपने आपनों बचांदी भी कोशिश करेगा और मैं थोड़ा डिसग्री करना दूजे पैनलिस्ट नाल अगर इंडिया ने उन्हों कहता के खालिस्तानी टेरिज्म है धैन इन दे वेस्ट ओखालिस्तानी नो टेरिज्म देनाल डारेक्ली नहीं ज दें दे गान शेटनी टेरिस्म अगर गोल्ड़ा गया के मैं नू तD आप अगर आचरिशानी ने पांसरी देन इन आगर ऑफ जबड़ंब देने डारेक्ली गिंदेन ह Confederacy jaar रड़मिया्द ही टोडिया डीज एक्रडेशन अगर करने एक्रडेशन अगर करने टेक लॉंग टाइम पिकाउस रिव्यूज उन्देने अपील जूंदिया ने तुसी देखो विजय मल्या इंग्लेंड विच बैठा जी जी ओधी एक्रडेशन भी चल रही है पर देखो किनी देर होगी या ओधी एक्रडेश जी तुसी सीन साथ दा नाम ले उन्हादी स्टेटमेंट में पढ़के सुना दनों की केंदेरें आज गुजराद विच उन्हेंने क्या है कैलीफॉर्णिया पुलिस ने सानु संपर्क करके जान करी देती है पुलस ने सानु पुछ या कि डपोर्ट किता जावे जा की बिलकुल फेक गाले ना दी सीम साथ दी यह देविच कोई दाम नी है का जेड़ी कॉर्स्पॉंडेंस हों दी है ओपुलीस थे कर दीनिया कालिफोनिया दी कालिफोनिया पुलीस जेड़ी यूस दी स्टेट डपार्टमेंट है जेड़ा उन्हादी फोरन मिस्टी है यूस उन्हों कॉंटेक करेगी उन्हों दसेगी कि यह जा नैशनल बंदा फढ़े गया जिड़ा पासपोर्ट औरिजिनली इंडिया दा हैगा राइट वटेव इंटर्व इंटेट ने फिर ओव मिनिस्टी आप एक्स्टरनल पेज इंडिया ना संपर्क करांगी ओफिर मिस्टी सब्सक्राइब करेगी तो स्टेट गर्मेंट पुलीस के एक बंदा जिसो कहने गोडी ब्राड होते पड़े आ है ते ओधे बारे हूं सानु अगे कारवाई और एविडेंस पेश करनी है तो एक कैलिफोनिया पुलीस डारेक्ली सीम साब नू दस्या नाने और पुछिया कि यह बिल्कुल ही गलत एक स्टेटमेंट है बेकु ठीक है चलो चोड़े ब्रेक लिसां रुकड़ादा वक्त हो गया ब्रेक तो बाद भी एविशा जी शेर गिल साब तुसी बतार वकील में थोड़े तो समझना चाहना कि एक स्टेट थे जड़े क्योंकि वदेशी मसलिया बढ़े जान दा उदर विच स्टेट थे किन्ने को राइट्स रहे जान देने या स्टेट था किन्ना को संपर्क रहे जान दा है दूझे मुलक दी किसी पूलिस देना जे एब एने रेस्ट कीता है एक्सरेडिशन सिद्धी हो जाएगी जे होमलेंड सिकेरिटी ने कीता है और डिटेइन करंगे ओधे करंगे आफ्टर 9-11 जो जिनक मैंनो पता है ओपूरी वेरिफिकेशन कर देने कि बंदा का दे ना और ऑगनाइस क्राइम ने कनेक्टेड है इसी कनेक्टेड तो टेरिरिसम इसी बिलॉंगी तो सम् टेरिस्ट आउटफिट धे डिटर्मेन अने ट्रैक्टिकल फैक्च्छल एविडेंचरी लेवल ओधे बात पता लगेगा अभी केड़ा केड़ा डिपार्टमेंट उन्हां अन्हाइब कर रहा है जी एफबी आ ने रेस्ट कीता है उन्हों कि उन्हों होमलेंड सेक्यूरिटी ने कीता है की काउंटी प्लीस ने कीता है बिल्कुल अब डैट विटर्मेन इस प्रोसेस ऑव एक्स्टेडिशन फर्दर हां ठीक है जी और रुबेंदर सच्देव साब जवाब जरूरा है सब कोई केस्टडी थोड़ी नजर देविच होवे एदांदा कोई मसला पहला आया होवे और उन्हों ते आंदेविच रख दें होया तो उसी सान कोई जानकारी दे सको कि कि किस तरह सारा एक प्रोसेस होंदा ते कि नहीं जल्दी वापस आ सदा है कोई केस्टडी थोड़ी दमाग चाहिए पराणी कोई होवे एक केस्टडी जो ध्यान में आती है वो अबू सलेम की है जो पोर्तुगाल से इंडिया वापस आई थी उस गैंस्टर को बंबे ब्लास का लेकर के हमने इंडिया ने 2003 में हमने फॉर्मल वो डाले थी यूनों डॉक् केस है उसी केस पर उसको यहां ट्रायल हुआ है अबू सलेम का राइट और उसमें टर्की में सारी पोर्तुगाल में और यॉरप में तो यह भी है कि अगर डेथ पैनल्टी जिस देश में नहीं है तो वह एक्ट्रडिशन में यह कंडिशन लगाते हैं कि हम आपको भेज तो देंगे बंग आपके या भी इसकोट पिज आप नहीं देंगे आप मेरिका के केस में अमेरिका में भी है तो अगर कोई भी हम ओ行कर पर कम आपको है और अगर elder केस चलता है । इंडिया नहीं जो बॉटम लाइन इसकी आतंखो या जो भी केस हो, जो बॉटम लाइन इसकी आतंखो या जो बॉटम लाइन इसकी केवल उस हद तक है कि अमेरिकी सरकार के जो लॉयर हैं, वो जब कोड में आर्ग्यू करें, कितना ज्यादा आर्ग्यू करें, या बोलें जल्दी जल्दी केस खतम करो, हम आगे नहीं कहना चाहते हैं, जो डिसि बिलकुल influence नहीं कर सकती, बट हां, क्योंकि प्रोसीकूशन अमेरिकन सरकार की है, तो यह लोग केस को कैसे प्रोसीकूट करते हैं, कितनी जल्दी करते हैं, और कितना यह रेट टेप को काट करके, कि भई ओके फाइन, हमें ज्यादा अब्जेक्शन नहीं है, इंडिया जो अपना केस बना रहा है, उस पे यह लोग ज्यादा, इंडिया से केस लेकर यह लोग आर्ग्यू करेंगे न, वहां पर, वहां उसके गोल्डी परार के अपना डिफेंस लॉयर होगा, और जो केस चलेगा, वो अमेरिकन गर्वर्मेंट के लॉयर्स के जवारा चलेगा, और रुबेंदर सच्टेव जी एक सवाल मेरा हो रहा है, जे जिस तरह एवी खबरां आ रही हैं कि ओजाली पासपोर्ट दे जरीए, कैनडा तो अमेरिका गया, अमेरिका दे विच जाली पासपोर्ट दे मसले दे विच फड़या गया, तक कि बाकी सारे मसले चड़ दीए, अस इसनों डिपोर्ट कर दो, उन पात जाने, जिनने मर्जी दे ते केस होन ना होन, कि ओ जदा सौखारा नी रहेगा, इजी वे रहेगा? तो वो एक अलग, मेरे खाल से, वो एक अलग, वो एक अलग रास्ता हो जाएगा, डिपेंड करेगा हमारी इंडिया की स्ट्राइजी पे, कि किस केस की उपर हम इसको अपने देश वापिस लाना चाहते हैं, अब आप जो बात केह रहेगे, डिपोर्टेशन, तो के, यूविस का क्या लौ है, वो देखना पड़ेगा, वो तो फिर यह हो रहा है, कोई भी फेक डॉक्युमेंट इन अमेरिका पहुंच जाता है, ठीक है, तो उन उसे देखना है, पहुंच जाता है, तो यह दलील यह दे सकता है, कि मैं तो इंडिया से वाग रहा था, क्योंकि मेरे को वहाँ पे पॉलिटिकल प्रोसेक्यूशन किया जा रहा है, क्योंकि मेरे विचाह है, आप इसके डिपोर्टेशन का अगर एक्सपेक्ट करेंगे, तो यह इसके पास र रास्ते जादा होंगे बचने के, तो नॉट बी डिपोर्टेट बैक तो इंडिया क्लेमिंग, कि अगर मेरे को आपने वापिस इंडिया देज दिया, तो मेरे को तो प्रोसेक्यूशन करके, मेरे को जस्टेस नहीं मिलेगा, तो तो यह बेटर मेरे ख्याल से, अगर केस दे इंवेस्टिगेशन दे लगातार संपरक दे विच्ची गयां, इंडियन एजनसी, गोल्डी ब्राड बारे सू, गोल्डी ब्राड बारे जानकारी भी इंडियन एजनसी इसने देती है, एफबियाई नो कि फलाणी जगा ते ओबंदा लुक्या होया, उसनों फड ले जाव मतलब एक इंडियन एजनसी पहला ही संपर्क्त विच्ची एफबियाई दे और खद्शा सिगा के कैनेड़ा तो मूब होके अमेरिका जा सकता है, चंगी स्टाड़जी है, असी मन सकते हैं इस पूरे मामिले तविच परमोच चाबड़ा साब तो एक छोड़े एक सब्सक्राइब करते हैं, तो मैं लगता है कि एक डर दी जड़ी पावना है, ओ थल्ले लेवल तक जान दी है कि नहीं जान दी है, जी बिल्कुल जान दी है, और तुसी देखे होना है, कई फेक कॉल्स भी गोल्डी ब्राड़ दे नाम दे उपर, एथे वापारिया नूं सब्सक्राइब करते हैं, लेकिन मेरा एक स्वाल है, जीड़ा सच्देवा साब रुपिंदर जी बैठे है, विदीशी मामले दे जानकर तुसी इंटूड्यूस किता है, और जीड़े ए देखो, एवी ता हो सकता है, कि जिस तरह आप हमने एक ख़बर आई है भी यह जड़ कानेडा और अमेरिका दे टाच दे विच सी और सारी यह दे बारे जो है, उनने सर्च आउट चाल रहा सी इंदा, यह भी तो हो सकता है, कि उनने आप गोल्डी ब्राड ने जान बुझ के एह हो जी हरकत किती हुए, कि मैं इंडिया किसे भी रूप दे विच ना जामा और मै कांटर वगारा और सरी चीज़ा जडिया वो चल दी है, तो यह दो हो सकता है कि गोल्डी ब्राड दी कुछ आदी ऐसी प्लैनिंग रही होए, कि चुठे फेक केस दे वेच उन्दे सजा सुझा भी जड़ी है और फाइन वगारा या कुछ यह ज्यादा वखील साब पैटर जान दे होणगे, उन्दी आदी भी कोई ऐसी प्लैनिंग हो सकती है कि मैं किसे केस दे वेचे करेड़ा तो अमेरिका दे वेचे जाके आदे आपनों आरेस्ट करवाना और उत्थोदा जड़ा लीगल पर प्रसीज़न है पहलाद दूसरा कोई कंट्री चेस आदा लेके पो सब्सक्राइब करो इस तो इलावा एक अलाव किते जारी ने कुछ गायकां थे पर्चे दर्जवी होगे ने इना चीज़ा नूवी असी किस तरीके नल देखते हैं तो लगता है कि इना चीज़ानल वाकिए कोई फाइदा हूंड वाला है और जदों ए सारा कुछ चल रहा ह इदे विचकार ही खबर आजन दिए कि गोल्डी ब्राड डिटेन कर ले गया है ता ओ एक जड़ा महौल पंजाब दा एक डर वाला महौल है उस महौल थोड़ी राहत मिले कि तो लगता है कि थोड़ा जा लोकां दे अंदर जड़े सहम दी पावना है उत तो बाहर निकलनग कि अधिक घरपी कितना किते जड़ी यह पंजाब पुलीस ने मेजर कीते ने ओ कितना किते एफेक्टिव होंगे क्योंकि हम असाड़े लोकां मिच कितना किते डर आ गया है के गैंस्टर्स टेरिस क्रिमिनल्स कितनों में जाके किसे नों गोड़ी चला कि अपनी मुदू का कितना किते पंजाब पुलीस जड़े नवे मेजर ने एफेक्टिव होंगे बट पंजाब पुलीस टूए मेजर जड़े ने बड़ी केरफुली इंप्लेमेंट करने कि कोई इसी इनुसेंट बंदे नों ना असी ता हैरस करिये अगरोदे कोल वैपन है तो उन्हों पर हैरस ना करिये पर ओनिंगा वैपन और जडिस्प्लेंग वैपन सम्वेर तो गलत कोई इदा यूज ना हुए बट अर्पी जी आई थिंग सानु बेसिक कॉस्त भी वापिस हाना पैना जी बेसिक कॉस ए है के पाकिस्तान जड़ा है ओ लगातार आम्स और एक्स्प्लोजिव और आइडी पेजी जा रहा है जी बीसेफ दे डिरेक्टर जेनरल दी अपनी स्टेट्मेंट है के इस वारी पंजाब विच दोसो पंदरा ड्रोन साइटिंग हुएं इन टूथाजन ट्वेंटी तो डबल और डबल ऑफ दे साइटिंग इन टूथाजन टूजन ट्वेंटी वन पाकिस्तान श्रारत कर रहा है सानु एनू बड़ा सीरिसली रहना पड़ा है के पंजाब विच जड़े मुसे वाला विच भी जड़े वैपन्स यूज वह ने ओ भी पाकिस्तान तो आई सी के जी अमरे सर्तों ना ने सप्लाई की ते टूद किलर्स तो एज़ता कसी पाकिस पाकिस्तान तो भी जड़े ड्रोन लेकर आ रहे समान यह बंद और गैंस्टर नू सप्लाई कट वे क्योंकि जड़े बड़ा इनक्सिस था बहुत खतरनाक है ड्रग पेडलर टेर्रिस्ट गैंस्टर इना तिना था नेक्सिस था हो जड़ा खतरनाक हो गया हाँ देखो निया ने रेड भी किती है ने नेक्सिस अंडी के गैंस्टर ड्रग समगलर्स और टर्रिस कठी हो गिने और अपने पिंजाब नो डी स्टैबलाइस करने कोशिश कर रहे ने कदी डेरा फॉलोर नो मार देने कदी एक बड़े सिंगर नो मार देने ने राइट द गो टू तो रूट आप दिस टीक टार मैटर और मनू लग जाए जिटे डेली पुलीस और पिंजाब पुलीस दे रीसेंट डेज विच कुछ इने सफलता पाईया है गिया ने गैंस्टर नू काड काड के ना ने फड़े हैगा एक चंगी बड़ी बडिया डवल्मेंट है बड़ असी इनू सस्टेन करना है यह ना होए के दो चार मीनिया बाद फेर असी दिल्ले पाइगी है गैंस्टर फेर अगे आजन बहुत ठीक है चलो एडवोकेट अंडल पाल सिंग शेर्किल साब चलो एक प्रिटिकल सवाल भी पोछ लेना था कि हूं पजाब दी सरकार न है तो उन्हों एक चीज़ नोटिस लेना चाहना है मैं केस अंडल कीता है तरंतारंदा जिते क्लर्क सी गा आंज डिपार्टमेंट देविच ओते फेक लैसेंसे बंदे सी जी आंजे पूरे बॉर्डर दिस्ट्रिक्ट से विच देर इस लॉट अफ फेक आंज लैसेंसिंग गर्मन ने जड़ा स्टेप मूव कीता है बहुत पॉस्टिव स्टेप है पूरी आडिटिंग होनी चाहिए आंज लैसेंसिंग दी पंजाब देविच जी किड़ा के आंज लैसेंस किनने लिया है किते लेके गया है और जड़ा गन कल्चर प्रोमोट तां होंदा है वें जि सेफटी लिए गया है और इस सपोस्ट टो बी कैरेट इन अ मैनर जिवें आम जैक्टिव स्पेसिफाइड है एक गल्द स्यों की जड़े पर्चे हूरी ने एक कनून दी कुछ तारा है गी है जिसता है तो पर्चे दर्च किते जा सकते ने कि जे फेस्बुक ते किसे ने सब तो बड़ी इंपॉर्टन काल मैं तोटे हाइलेट कर रहे हैं हाजी तरन तरन डिस्टिक्ट देविच पंजाब देविच हजारा फेक आम्स लाइसेंस ने ओना दी आडिटिंग जे होए सारा क्राइम बॉर्डर बेल्ट दा खतम हो जाएगा फेक आम लाइसेंस नाल प कि पूरे पंजाब मैं ते मोदी जी ने भी कहांगा कि पूरे इंडिया दी आडिटिंग कर दो तो नाइंटी परसंट क्राइम खतम हो जाएगा फेक आम्स लाइसेंसिंग बिहार पंजाब यूपी मध्यप्रदेश लाइसेंसिंग आमस ने जड़े उस तो तक राइम पर एजड़े पंजाब लाइसेंसिंग ने साउ तक मिस्यूज उन देने फेक आमस लाइसेंसिंग उन एथो जड़ा कहरी कर ली लेगा है बंदा कि मैंचन कैरी तौल अरौंड इंडिया मेरी सेफ्टी नो खतर है जी ओ किड़ा आगे चेक करेगा थे कि फेक है कि जैन्वन जी जैन्वन देशुट बेटाबेस कंट्रोल बाइडी ओम मिनिस्ट्री गमेंट अव इंडिया नॉट इस्टेट गर्मेंट देन यू अचीव विक्टरी इन दिस अदर्वाइस यू को ठीक है चलो बहुत बहुत तानवात सारे में हमना था इस पूरी विचार चार चार जोड़े रहने देली क्योंकि मुदा बड़ा गंबीर है गया एक चंगी काल है कि गोल्डी ब्राड डेटेन हो गया पर वापसी दरा इना सौखा नहीं रहना जिना सौखा मनेया जा रहा है साड़े माहर भी मन्देने की वापसी होएगी तसे ही पर आखी हो सक दिया है और एक बड़े चुनाती होन सादिया एजंसियां दे सामरे है कि एजंसियां एक केस के वे पुटाप कर दियाने एक के में रख दियाने कि सादी मुझे ब्राड आ पॉले है कि हूँ हूँ है की पुखता सबूटने की साद कोल के पंजाब दर द विच जिड़ा शुरू है इस दौर दा करता तरता गोल्डी ब्राड है ए सारी चीजाने पुकता तौरते इस साबत करनी है पढ़नी है उत्त दी अदाल्त नू सैटिस्वाइड करना पढ़ने उस तो बाद गोल्डी ब्राड पारत आ सगता है देश्ट नुए दिबाकी खबराली बनेरो पीडी सी छोल्डी ब्राड पारत नुए यद्ट